आज BSNL ने दिखा दिया है कि वो आज भी भारतीय जनता का सरताज है। JIO के मालिक मुकेश AMBANI ने जिस तरीके से अपने बेटे की शादी की फंडिंग के लिए JIO का रेट बढ़ाया और पूरी जनता को त्राही त्राही कर दिया, उन सभी चीज़ों का इलाज अब BSNL आ चुका है। दरअसल BSNL ने आज अभी पाँच मिनट पहले अपने प्लान में कुछ ऐसे आमूलचूक परिवर्तन किए हैं जिसको सुनने के बाद JIO की तो नींद ही उड़ी हुई है। यही नहीं, AIRTEL और VI भी अब BSNL की राह पर चलने के लिए तैयार हो चुके हैं। लेकिन लेकिन JIO आज भी सोच रहा है कि वो शायद वो शायद अपने बेटे की शादी की फंडिंग के लिए ये रेट बढ़ा करके लोगों को उल्लू बनाता रहेगा। तो आइए बताते हैं कि BSNL और JIO में ऐसी कौन सी टक्कर चल चुकी है जिसके कारण मुकेश AMBANI बुरी तरीके से लताड़े जा रहे हैं। दरअसल बता दें, भारतीय संचार निगम लिमिटेड BSNL ने एक बड़ा कदम उठाया है। BSNL ने भारतीय जनता के दुख को देखते हुए उसने यह कदम उठाया है कि वह अपने रिचार्ज प्लान में एक ऐसा परिवर्तन करने जा रहा है जिसके कारण भारतीय जनता अब करीब छः साल पहले वाला मज़ा भी उठा पाएगी और आज की 5G की स्पीड को भी बहुत सस्ते दाम पर एंजॉय कर पाएगी। जब से यह फैसला लिया गया है, मानिए BSNL के ऑफिस में हड़कंप सा मचा हुआ है। दरअसल बता दें कि BSNL के चेयरमैन श्री प्रवीण कुमार परवार ने यह फैसला लिया है कि JIO को किसी भी कीमत पर भारतीय जनता का गला नहीं घोटने देंगे, इसलिए BSNL में आमूलचूक परिवर्तन किए गए हैं। न्यूज़ मीडिया रिपोर्ट की माने तो बताया जा रहा है कि BSNL के पाँच डायरेक्टर और एक चेयरमैन ने मिलकर के बहुमत से यह फैसला लिया है, जिसके कारण अब BSNL में पोर्ट करने की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। दरअसल बता दें कि जब सन 2000 में BSNL लॉन्च हुआ था, तब पूरी दुनिया में यह डंका बजने लगा था कि भारत में सबसे सस्ता कॉलिंग मिल रहा है। उस समय भी AIRTEL, वोडाफोन जैसी कंपनियां जब जनता का गला घोट रही थी, तब BSNL ने सन 2000 में अपनी लॉन्चिंग करके जनता को संभाला था। और आज जब JIO और VI जैसी कंपनियां फिर से जनता का गला घोटने के लिए आतुर हैं, तब JIO को सबक सिखाने के लिए BSNL ने अपनी सबसे बड़ी चाल चल दी है। तो आइए डिस्कस करते हैं, जानते हैं विस्तार में कि आखिर पूरा माजरा है क्या। लेकिन उससे पहले बता दें कि यदि आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का बटन दबाकर हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें। इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है और आपके लिए मात्र एक सेकेंड का काम है।
दरअसल बता दें कि BSNL ने भारतीय जनता को राहत देने के लिए बड़ा कदम उठाया है। इस कदम को सुनने के बाद AIRTEL, VI जैसी कंपनियों ने BSNL के ऊपर केस करने का फैसला लिया है। दरअसल वोडाफोन, VI और AIRTEL और JIO कंपनियों ने मिलकर के एक बड़ा फैसला यह लिया है कि BSNL के इस फैसले के खिलाफ वो ट्रिब्यूनल में केस करेंगे और अगर वो केस जीत जाते हैं तो यकीन मानिए यह भारतीय जनता का सबसे बुरा दिन होगा। लेकिन BSNL ने भी जो चाल चली है उसको सुनने के बाद यकीन मानिए आप भी गदगद हो उठेंगे। दरअसल बता दें कि जब से JIO लॉन्च हुआ है तब से दुनिया भर की जितनी भी कंपनियां थीं उन सभी कंपनियों के यूजर्स JIO में पोर्ट कराने लगे और यहीं पर सबसे बड़ी गलती हो गई। JIO का मन बढ़ने लगा, JIO को लगने लगा कि अब तो मुझसे ज़्यादा पावरफुल इस दुनिया में कोई नहीं है। उसने वोडाफोन को ख़त्म कर दिया, उसने आइडिया को ख़त्म कर दिया। ये दोनों आपस में अगर मर्ज न हुए होते तो आज VI जैसी कंपनी खड़ी नहीं होती। लेकिन जब JIO ने धीरे-धीरे सस्ता डाटा दे करके लोगों को अपने जाल में फंसाया, तब इसके बाद AIRTEL को भी मजबूरी में ऐसा फैसला लेना पड़ा। जब JIO को लगा कि अब भारत का सबसे बड़ा यूज़र बेस उसके पास आ गया है, तब उसने धड़ाक से दो सौ रुपये का प्लान ड्रॉप कर दिया, जिसके बाद भारतीय जनता को लगा कि चलो ठीक है, अनलिमिटेड डाटा अगर हमें दो सौ रुपये में मिल रहा है तो हम चला लेंगे। लेकिन आज वही डाटा चार सौ रुपये का हो गया। इन्हीं सभी चीज़ों को देखने के बाद BSNL ने फैसला लिया है कि एक 5G तरीके का सिम लॉन्च करेगा। BSNL का यह फैसला जरा आप ध्यान से सुनना, जो मैं फैसला आपको बताने जा रहा हूँ वो आपके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। दरअसल BSNL ने जो फैसला लिया है उसको सुनने के बाद अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और कमेंट में जय BSNL जरूर लिखना। दरअसल BSNL ने एक सिम लॉन्च किया है जो पूरी तरीके से 5G होगा। हालांकि कुछ जगहों पर 5G नहीं है तो वहां पर 4G होगा। 4G और 5G का ऐसा कॉम्बिनेशन वाला सिम BSNL ने लॉन्च किया है जिसका सबसे महत्वपूर्ण काम यह होगा कि वह किसी भी फ़ोन में लग जाएगा। आप देखते होंगे कि JIO का सिम एंड्रॉयड में ही लगता है या फिर आईओएस में लगता है, उसे नॉर्मल नोकिया के छोटे फ़ोन में अगर आप डालना चाहेंगे तो नहीं डलेगा, सैमसंग के छोटे फ़ोन में डालेंगे तो नहीं डलेगा। लेकिन BSNL ने ऐसा सिम बनाया है कि जिसे आप एंड्रॉयड में डालोगे तो 5G चलेगा और अगर छोटे वाले फ़ोन में डालोगे तब भी वो चलेगा। BSNL ने कहा है कि हम जनता को दो चॉइस देते हैं और जनता दोनों चॉइस को साथ-साथ ले सकती है। पहला चॉइस ये होगा कि जैसे मान लीजिए आपको 4G का रिचार्ज कराना है तो आप सौ रुपये का रिचार्ज कराइए, अनलिमिटेड पूरे महीने 4G use कीजिए। आपको 5G का रिचार्ज कराना है तो डेढ़ सौ रुपये का रिचार्ज कराइए, अनलिमिटेड फ्री एक महीने तक 5G use करिए। लेकिन अगर आपको सिर्फ इनकमिंग के लिए अपना फ़ोन रखना है, आप चाहते हो कि मुझे नहीं चाहिए रिचार्ज, मैं एक सिम रखना चाहता हूँ जिस पे कॉल आए, तो आपको उस पर किसी भी प्रकार का रिचार्ज नहीं कराना है। मतलब जहाँ आज JIO में अगर आपका पैसा ख़त्म होता है तो आपकी इनकमिंग भी बंद की कर दी जाती है, जबकि पहले ऐसा नहीं था। ये JIO का ही एक ट्रैप था जिसमें सारे लोग आज फंस चुके हैं। BSNL इसी ट्रैप को तोड़ चुका है और इसी ट्रैप को लेकर के JIO और AIRTEL में बहुत ही बड़ा संकट आ चुका है। यकीन मानिए, इसी संकट को दूर करने के लिए JIO ने सोचा है कि अब BSNL पर वो केस करेगा, लेकिन ये केस JIO नहीं जीत पाएगा, इसे BSNL ही जीतेगा। दरअसल बता दें कि BSNL ने कहा है कि यदि आप रिचार्ज नहीं कराते हैं तो पूरी लाइफ आपके फ़ोन पर इनकमिंग आती रहेगी। दूसरा प्लान ये हो गया। और सबसे महत्वपूर्ण प्लान BSNL ने ये बताया है कि मान लीजिए कि यदि आपको 4G नहीं यूज करना है, 5G भी नहीं यूज करना है, आप चाहते हो इनकमिंग आता रहे, लेकिन मान लीजिए आपको इमरजेंसी में किसी के पास फ़ोन करना हुआ तो आप क्या करोगे? तो आपको 4G या 5G वाला रिचार्ज नहीं कराना है। आप दस रुपये का रिचार्ज करिए जिसमें आपको सात रुपये इक्यावन पैसे टॉक टाइम मिलेंगे और बिना किसी बिना किसी टैरिफ रेट के आपका जो कॉलिंग होगा वह एक पैसे प्रति सेकेंड होगा। मतलब कि साठ पैसे एक मिनट में लगेंगे। जैसे होता था पहले कि अगर आप किसी से दस सेकेंड बात करते हो तो सिर्फ दस पैसे लगेंगे। सोचिए कितना अच्छा कॉम्बो है। BSNL ने एक ऐसा कॉम्बो लॉन्च कर दिया है जिससे JIO की नींद ही उड़ चुकी है। JIO जब नहीं आया था तब ये था कि आपका इनकमिंग फ्री रहेगा और आप जिसे फ़ोन करना चाहो दस रुपये का रिचार्ज करके कर सकते हो। लेकिन JIO के आने से यह सिस्टम ख़त्म हो गया और सिर्फ अनलिमिटेड वाला सिस्टम रह गया। लेकिन BSNL ने कहा है कि हम पहले वाला भी सिस्टम रखेंगे और अब वाला भी सिस्टम रखेंगे। इससे अनंत AMBANI को भी चक्कर आने लगा है। आप खुद अपने घर में जोड़िए, एक बार अपने मेंबर के बारे में सोचिए, आपके घर में लगभग एक हज़ार रुपये महीने का सिर्फ रिचार्ज जाता होगा, जो पहले नहीं लगता था। लेकिन घबराइए मत, अब फिर नहीं लगेगा, क्योंकि BSNL एक ऐसा प्लान ला चुका है जो 4G, 5G और 2G वाले प्लान का एक बहुत ही अच्छा कॉम्बो है। अगर आपको ये अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट में जय BSNL जरूर लिखें।